Zoology by Mona Shekhawat. आप सब कैसे हैं? I hope आप सब ठीक होंगे और अपनी तैयारी कर रहे होंगे। बीच में तीन चार दिन पहले मैंने आपको वीडियो डाला था, उसके बाद में Animal Kingdom से रिलेटेड वीडियो नहीं आ पाए, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी। मैं आगे से ध्यान रखूँगी कि मैं कंटिन्यू वीडियो अपलोड करूँ। थोड़ी सी व्यवस्था, थोड़ी सी बिज़ी रहती हूँ क्योंकि टाइमिंग इस तरीके का है अभी स्कूल का, फिर भी मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ कि वीडियो जल्दी से जल्दी आपके पास आए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं फाइलम Coelenterata. ठीक है, पोरीफेरा तक मैंने करवा दिया। अगर अभी तक आपने पहले वाला वीडियो नहीं देखा है तो उन्हें आप जाके देखें, और ये जो मैं करवा रही हूँ वो UG level का है, आप ये ध्यान में रख के करें। ठीक है, आप ये मत देखिए कि ओनली एनसीईआरटी है, मैंने इसके अंदर UG मैटर को क्या क्या इंक्लूड किया है, तो दोनों को मैं कंबाइंडली यहाँ पे करवा रही हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं फाइलम Coelenterata की। Coelenterata फाइलम दूसरे नंबर का फाइलम है, ठीक है, और इसे हम एक दूसरे नाम से भी जानते हैं, और इसका जो दूसरा नाम है वो है निडेरिया। इसका जो दूसरा नाम है वो क्या है? निडेरिया। आपको नाम याद रखने। पहला फाइलम क्या था? पोरीफेरा, जिसको हमने क्या बोला था? स्पंज कहा था। इनको हम क्या बोलेंगे? निडेरियंस बोलेंगे। ठीक है, ये भी कैसे होते हैं? Mostly marine. पोरीफेरा भी क्या था? मोस्टली मेराइन, मतलब समुद्र के पानी में ये मिलते हैं। हिंदी के लिए आपका बहुत ज़्यादा कंप्लेन रहती है, लेकिन बहुत ज़्यादा व्यवस्था की वजह से हिंदी की पीपीटी मुझसे थोड़ी नहीं बन पाती है। फिर भी मैं आगे कोशिश करूँगी कि हिंदी में मैं आपके नोट्स लेके आऊँ। अदरवाइज़ मैं ये जो इंग्लिश का करवा रही हूँ वो भी मैं पूरी हिंदी यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, तो आपको एज मच इतनी कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। इन्हें हम सिलेंट्रेन के नाम से भी जानते हैं। फिर हम बात करते हैं वो जो सब चीज़ें हमने पढ़ी थी बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन में, तो मैंने कहा था पोरीफेरा में सेलुलर होता है, जबकि सिलेंट्रेट में सेल आपस में मिलकर क्या बना लेती है? टिश्यू। तो यहाँ पर कौन सा लेवल पाया जाएगा? टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आपको देखने को मिलेगा। सिमिट्री कौन सी होगी? Radial symmetry. Radial symmetry मतलब शरीर, मतलब सेंटर से होती हुई किसी भी लाइन से काटो, जैसे मैंने ओ फॉर ऑरेंज का एग्जाम्पल दिया था, वो दो इक्वल पार्ट में बढ़ जाएगा, तो ये रेडियल सिमेट्री होती है। कैसे होते हैं? डिप्लोब्लास्टिक। डिप्लो मतलब इनके परिवर्धन के दौरान इनमें दो लेयर होती है, एक होती है एक्टोडर्म, एक होती है एंडोडर्म। यहाँ मीजोडर्म नहीं होती है, यहाँ जो मीजोडर्म होती है वो अनडिफ्रेंशिएटेड मीजोग्लिया की फॉर्म में, अविभेदित मीजोग्लिया की फॉर्म में पाई जाती है। फिर इनको हमने क्या बोला? निडेरिया। तो इसके पीछे कोई तो रीज़न होगा। इसका रीज़न ये है कि इसमें एक विशेष प्रकार की कोशिका पाई जाती है जिसे हम बोलते हैं नीडोब्लास्ट। बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे पोरीफेरा की स्पेशल सेल कौन सी थी? कोएनोसाइट। वैसे ही निडेरिया की जो Coelenterata की जो स्पेशल सेल है वो कौन सी है? नीडोब्लास्ट, जो कि दंश कोशिका की जैसे काम करती है। स्टिंगिंग सेल्स मतलब जो डंक मारने का, स्टिंग, दंश कोशिका किसकी जैसे काम करेगी? दंश कोशिका की जैसे काम करेगी, ठीक है। शिकार को भेदना होगा ना तो उसको, उसको चोट पहुंचानी पड़ेगी, तो वो डंक मारने का काम ये करेगा। नेक्स्ट, ये आपको ये ध्यान रखना है। आ, मैं बात करूँ इस Coelenterata को आगे जो क्लासीफाई किया है वो भी इसी की बेस पे किया है, ठीक है। इसकी दो आधारीय इसकी रूप होते हैं, दो बेसिक फॉर्म होते हैं, एक होता है पॉलिप, एक होता है मेड्यूसा। आप यहाँ डायग्राम में देखिए, ये जो आपको प्याले जैसी कप जैसी स्ट्रक्चर दिख रही है, ये क्या होता है? पॉलिप। और जो आपको ये छाते जैसी स्ट्रक्चर दिख रही है, अम्ब्रेला जैसी, ये क्या होता है? इसकी मेड्यूसा फॉर्म। यहाँ से बहुत क्वेश्चन आते हैं, आपको ध्यान में रखना है। पॉलिप कैसा है? सिलेंड्रिकल या कप शेप, और ये सेसाइल है। सेसाइल का मतलब एक जगह स्थिर है ये, मतलब एक जगह चिपक के रहता है, इधर उधर मूव नहीं करता है। मेड्यूसा की बात करें तो ये कैसा है? अम्ब्रेला शेप्ड है और ये फ्री है, मतलब ये एक जगह टिक के नहीं रहेगा, ये आराम से मूव करता रहता है। नेक्स्ट, पॉलिप में भी सॉलिटरी और कॉलोनियल। सॉलिटरी का मतलब एकल और कॉलोनियल का मतलब होता है समूही, मतलब क्या तो ये एकल है या फिर ये समूह में रहता है। जबकि मेड्यूसा हमेशा, ठीक है, सॉलिटरी है, एकल रहता है, अकेला रहता है, ठीक है। दूसरा, यहाँ जो माउथ है वो ऊपर की तरफ होता है, देखो ऊपर की तरफ ये, ये वाला हिस्सा ऊपर की तरफ डायरेक्टेड है और यहाँ पर क्या है, ये नीचे की तरफ डायरेक्टेड है, तो डायरेक्टेड है, तो ये आपको ये डिफरेंस ध्यान रखना है। इसका मुंह, इसका मुंह ऊपर की तरफ खुलता है जबकि इसका मुंह नीचे की तरफ खुलता है। पॉलिप कौन, कौन से सिलेंट्रेट है जिनकी जीवन अवस्था में सिर्फ पॉलिप अवस्था होती है, तो वो है हाइड्रा और एडम्शिया, ठीक है। एडम्शिया है, इनके अंदर सिर्फ पॉलिप होता है। आपसे ये एग्जाम्पल भी पूछे जा सकते हैं, एनसीईआरटी में पूछे गए हैं, नीट वाले बच्चों से ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। और मेड्यूसा तो ये है आपके ऑरेलिया, किसका है? ऑरेलिया। ऑरेलिया का दूसरा नाम क्या है? ध्यान रखना, जेलीफिश। जो जेलीफिश है उसी को हम क्या बोलते हैं? ऑरेलिया। और ऑरेलिया के जीवन काल में कौन सी अवस्था पाई जाती है? मेडूसा। मतलब ये दो अवस्थाओं में देखने को मिलता है। कुछ एनिमल में सिर्फ पॉलिप अवस्था होती है, किसी में मेडूसा होती है और किसी में दोनों होती है। किसी में क्या होती है? दोनों। तो इसी के आधार पे हमने इसका आगे क्या किया है? क्लासिफिकेशन किया है। आपको ये ध्यान में रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, आ, कुछ इसकी हिस्ट्री हो जाए, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आपके आरपीएससी के फेवरेट क्वेश्चंस हैं। ऐसे क्वेश्चन बहुत देती है आरपीएससी, पता नहीं उनको क्या है, वो कॉन्सेप्ट वाइज कभी के क्वेश्चन देती है। अरस्तु ने, अरिस्टोटल ने इन्हें नीडी बोला था। क्या बोला था? नीडी। आपको ये ध्यान में रखना है। नीडी किसने बोला? अरिस्टोटल ने। ल्यूकाट ने इन्हें एक वर्ड दिया, ल्यूकाट ने इन्हें बोला Coelenterata.
आप पोरीफेरा का अगर आपको याद आ रहा है रिकॉल करने की कोशिश करो, इस तरीके से लिंक करके पढ़ोगे ना तो जल्दी याद होगा। जैसे आप Coelenterata पढ़ रहे हो तो आप पोरीफेरा का दिमाग में लगाओ कि पोरीफेरा नाम किसने दिया था, तो आपको सीधा याद आएगा रॉबर्ट ग्रांट ने दिया था। तो इस तरीके से लिंक करोगे तो याद भी रहेगी चीज़ें, आप भूलोगे नहीं। तो Coelenterata को नाम किसने दिया? ल्यूकार्ट ने, नाम याद रखना है। लेकिन इसको, इसी ग्रुप को निडेरिया नाम किसने दिया, क्यों दिया ये तो हमें पता है। क्यों दिया? क्योंकि इसके अंदर स्पेशल टाइप की सेल होती है जिसे हम बोलते हैं नीडोब्लास्ट, जो कि स्टिंगिंग सेल है, दंश कोशिका है, द-, उसको शिकार को भेदने को काम करेगी। तो यहाँ पर इसको निडेरिया नाम दिया हैशचेक ने। तो ये तीनों साइंटिस्ट के नाम आपको याद रखना है, एरिस्टोटल, ल्यूकार्ट और हैशचेक, ठीक है। फिर मैंने कहा अभी अभी कुछ जीवों में सिर्फ पॉलिप अवस्था पाई जाती है, कुछ में मेड्यूसा पाई जाती है, लेकिन कुछ में दोनों पाई जाती है। और ऐसे जीव जिनके अंदर पॉलिप और मेड्यूसा दोनों अवस्था पाई जाती है, दो, दोनों फॉर्म पाई जाती है, तो इसे हम बोलते हैं पीढ़ी एकांतरण। हिंदी में क्या बोलते हैं? पीढ़ी एकांतरण, और इंग्लिश में क्या बोलते हैं? अल्टरेशन ऑफ जनरेशन, कि एक बार पॉलिप एक बार मेड्यूसा, एक बार पॉलिप एक बार मेड्यूसा। आ, एक मिनट आगे आएगा शायद, हाँ आगे आएगा वो सेक्सुअल एसेक्सुअल नहीं लिखा हुआ यहाँ पे, चलो मैं आगे बता दूंगी इसको। यहाँ देखो, ठीक है, तो अल्ट्रेशन ऑफ जनरेशन, यहाँ मैंने साइड में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें लिखी हुई हैं। अगर किसी जीव में पॉलिप और मेडुसा दोनों साथ में पाई जाती है तो इस अवस्था को बोलते हैं कॉर्मेडिया। ये आपको एनसीईआरटी में कहीं नहीं मिलेगा, ये UG का ही लेवल है, तो आपको UG level के अकॉर्डिंग मैं इसके अंदर बता रही हूँ। फिर दूसरा है कोरेलाइट। कोरेलाइट क्या है? स्केलेटन ऑफ वन सिलेंट्रेट, ठीक है, एक सिलेंट्रेट का जो स्केलेटन है उसे हम क्या बोलते हैं? कोरेलाइट। और खूब सारा जब मिल जाता है तो उसे हम बोलते हैं कोरल रीफ। आगे हम पढ़ेंगे। तो ये जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है इनको आप अलग से लिखो। आपके पास पहले से अगर नोट्स प्रिपेयर है तो जो चीज़ आपको इसमें नई दिख रही है उसको आप वहाँ पर ऐड कर सकते हो। तो जिनमें पॉलिप और मेडुसा दोनों पाई जाती है इसे हम क्या बोलते हैं? पीढ़ी एकांतरण। क्या बोलते हैं इसे? पीढ़ी एकांतरण, ठीक है। नेक्स्ट, पीढ़ी एकांतरण में अलग अलग जूइड्स का मतलब जो इनके अलग अलग रूप होते हैं ना, उन्हें हम क्या बोलते हैं? जूइड्स। क्या बोलते हैं ना? जूइड्स। जैसे पॉलिप के अंदर कौन कौन से जूइड अलग अलग रूप होते हैं, जैसे गैस्ट्रोजूइड्स। गैस्ट्रोजूइड आपको पता है गैस्ट्रो वर्ड पेट से रिलेटेड और पेट खाने से रिलेटेड है, तो गैस्ट्रोजूइड का काम क्या होगा? न्यूट्रिशन का, पोषण का। बात करें डेक्टाइलो, डेक्टाइलो वर्ड किससे होता है? तो आपने अभी तक एमएससी करी है तो आपको इतना तो होगा, डेक्टाइलो वर्ड हमेशा हम अंगुलियों से रिलेटेड कर लेते हैं, ठीक है, उंगलियों से, फिंगर से, ऐसे लिम्ब से रिलेटेड कर लेते हैं। तो इनका काम क्या होगा? प्रोटेक्शन का। क्या होगा? डेक्टाइलोजूइड्स का काम क्या होगा? प्रोटेक्शन का। गोनो वर्ड हमेशा किससे आता है? रिप्रोडक्शन से, तो ये रिप्रोडक्शन से रिलेटेड होगा। शब्दों को लिंक करके याद करो, बायोलॉजी में ऐसे ही याद होता है। नेक्स्ट है मेड्यूसा।
मेडूसा में कौन कौन सी फॉर्म पाई जाती है? तो देखो मेडूसा में पहली है न्यूमेटोफोर। न्यूमेटोफोर, न्यूमेटो का मतलब क्या होता है? जो कि प्लावी अवस्थाएं होती है, तैरने का काम, तो ये फ्लोटिंग का काम। नेक्टेरोफोर, नेक, नेक्टर की बात करें, सॉरी नेक्टॉन की, न्यूक्टॉन की बात करें तो वो स्विमिंग का काम। फाइलोजुइड्स प्रोटेक्शन का काम, और गोनोफोर्स किसका काम? रिप्रोडक्शन का। तो आपसे मैच द फॉलोइंग करके इनके काम भी पूछे जा सकते हैं, आपको सब चीज़ें ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो नाम किसने दिया सिलेंट्रेट? ल्यूकार्ट ने। बात करूँ निडेरिया नाम किसने दिया? हैशचेक ने। पॉलिप और मेडूसा दोनों साथ में पाई जाती है तो क्या है? पीढ़ी एकांतरण। अगर साथ में पाई जाती है इसको क्या बोलते हैं? कॉर्मिडिया। एक सिलेंट्रेट के कंकाल को क्या बोलेंगे? कोरेलाइट। तो ये सब चीजें आपको ध्यान में रखनी है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट स्लाइड पे हम चलते हैं। बात करें पॉलिप और मेडूसा का साथ में पाया जाना, जो अभी मैंने आपको बताया था क्या होता है, कॉर्मिडिया मैंने यहाँ पे अलग से लिख दिया। एक सिलेंट्रेट का स्केलेटन क्या कहलाएगा? कोरेलाइट। खूब ज़्यादा का क्या कहलाएगा? कोरेलियम। और जब कोरेलियम का ग्रुप बन जाएगा तो इसे क्या बोलेंगे? Coral reef. क्या बोलेंगे? Coral reef. तो पानी के अंदर नीचे या पानी के बीच बीच में ये जो आयरलैंड वगैरह आपको दिखते हैं, पत्थर वगैरह दिखते हैं, वही क्या है? प्रवाल भित्तियाँ। इन्हें ही हम क्या बोलते हैं? प्रवाल भित्तियाँ। प्रवाल शब्द आपने हिंदी मीडियम वालों ने सुना होगा, वही है कोरल रीफ। तो जैसे ये पानी है और पानी के बीच बीच में आपको कई बार क्या दिखते हैं, ऐसे पत्थर से दिखाई देते हैं ना, तो वही क्या है? प्रवाल भित्तियाँ। और ऐसे आइलैंड होते हैं, एक ऐसी जगह है जिसके चारों तरफ पानी रहता है, उसे ही तो हम क्या बोलते हैं? आइलैंड बोलते हैं, ठीक है। तो ये वाला, ये जो कोरल रीफ है वो तीन प्रकार की होती है। ध्यान को, इसको ध्यान से देखना, ये आपके UG level का मैटर है। कोरल रीफ इस दुनिया में तीन तरीके की होती है। पहली है बेरियर रीफ। ये देखो समुद्र में जो गहराई में आपको दिखाई देगी ना, जो कि शोर के पैरेलल चलेगी, but is separated by a channel of water. ये नीचे की साइड जो दिखाई देगी वो बेरियर। पानी के बीच में एक रिंग शेप्ड आपकी जो बन जाएगी, देखो रिंग की जैसी एक जो बन जाएगी वो कौन सी है? एटोल। और फ्रिंजिंग जो कि कैसी होगी, लैंड मास के पास में बनेगी, आसपास में। ये देखो ये डायग्राम में आपको दिख रहा है, बीच के पास पास में बन रही है, ये कौन सी है? फ्रिंजिंग। तो आपको ये ध्यान में रखना है। डीप सी में जो आपको सुंदर सुंदर से पत्थर से दिखाई देते हैं, ऐसे ही हम एक्वेरियम में देखो बहुत सुंदर से नीचे पत्थर, एक्वेरियम कभी आपने देखा हो तो आपने देखा होगा उस पानी के इधर साइड में हम बहुत सुंदर सुंदर से अलग हम क्या देते हैं, पत्थर से सजा के रखते हैं ऐसा। तो वो ही क्या है एक तरीके की कोरल रीफ्स। कौन सी है वो? बेरियर रीफ्स। कौन सी है वो? बेरियर। तो पॉलिप मेडूसा साथ पाए जाएंगे तो कॉर्मिडिया, एक सिलेंट्रेट के स्केलेटन को कोरेलाइट, खूब ज़्यादा है तो कोरेलियम, और कोरेलियम का भी ग्रुप बन जाए तो क्या बोलते हैं? Coral reef. कितने प्रकार की होती है कोरल रीफ? तीन प्रकार की बता दी मैंने आपको, बेरियर, एटॉल और फ्रिंजिन। बहुत ज़्यादा नीचे सी शोर पे आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, वो है बेरियर। जो पानी के बीच में एक रिंग जैसी स्ट्रक्चर बन जाएगी वो कैसी है? एटॉल। और आयरलैंड के पास में, बीच के पास में आपको पत्थर जैसे उतरे पितरे से दिखाई देंगे, वो कौन सी है? फ्रिंजिंग रिफ है, है। तो आपको ये ध्यान में रखना है। ये देखो ये आपको बहुत सुंदर सा दिख रहा है, ये पानी के अंदर नीचे, तो ये बैरियर है। कौन सी है ये? बैरियर। तो ये ही क्या होते हैं? कोरल रीफ्स होते हैं। कुछ बच्चे तो एमएससी तक पढ़ लेते हैं, उन्हें ये नहीं पता होता कोरल, कोरल उन्होंने इतना रट्टा मार के रखा होता है कि उन्हें ये भी नहीं पता होता है कि कोरल जो हम पढ़ रहे हैं वो है क्या। तो आप चीज़ों को समझने की कोशिश करो, रटने की कोशिश मत करो। रटोगे तो कुछ भी हाथ नहीं आने वाला, चुपचाप ही बैठे रहोगे, समझ में नहीं आएगा। देखो, आइदर और बोथ जूइड में अकर इन स्पीसीज, क्या तो, क्या तो एक, क्या तो इधर एक हो या फिर दोनों ही हो सकते हैं। अब ये जो लाइन है इसको बहुत इंपॉर्टेंट आप कर लेना, ठीक है। पॉलिप प्रोड्यूस मेडूसा एसेक्सुअली, अगर पीढ़ी एकांतरण है तो किस तरीके से होगा? पीढ़ी एकांतरण है तो आप इसको इस तरीके से देखो, ये है पॉलिप और ये क्या है आपके मेड्यूसा। तो पॉलिप प्रोड्यूस, पॉलिप है वो मेड्यूसा बनाएगा और पॉलिप जो मेड्यूसा बनाएगा वो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से बनाएगा। किससे बनाएगा? एसेक्सुअल। और मेड्यूसा जो पॉलिप बनाएगा वो कौन सी स्टे, वो किससे बनाएगा? आपके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से बनाएगा। तो पॉलिप इसकी एसेक्सुअल फॉर्म होती है और मेडूसा कैसी होती है? सेक्सुअल। यहाँ से बहुत क्वेश्चन आते हैं, आपको ये ध्यान में रखना है, ठीक है। और ये जो आपकी पीढ़ी एकांतरण है उसे हम क्या बोलते हैं? मेटाजेनेसिस। क्या बोलते हैं इसे? मेटाजेनेसिस। किस में देखने को मिलता है? ओबेलिया में, ठीक है, जिसे हम दूसरा नाम सी फर भी कहते हैं। इसकी स्लाइड भी आपने खूब बनाई होगी, एक पेड़ जैसी ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर होती है जिसे हम क्या बोलते हैं? ओबेलिया। ऑर्गेनिज्म स्ट्रक्चर क्या है ये? ऑर्गेनिज्म ओबेलिया, ठीक है। Group of different type of zooids in polyp of medusa show polymorphism. Polymorphism का मतलब बहुरूपता, बहुरूपता दिखाते हैं भाई, एक जगह अलग अलग पॉलिप भी है और मेडूसा पे है। तो बहुरूपी जीव कौन से हैं? आप बोलोगे सिलेंट्रेट हैं, जिनके अंदर ये दोनों अवस्था पाई जाती है। नेक्स्ट, नीडोब्लास्ट और नीडोसाइट। नीडोब्लास्ट के अंदर क्या होता है? स्टिंगिंग कैप्सूल होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं? निमेटोसिस्ट। ये भी इसका बहुत इंपॉर्टेंट है, ये देखो मैंने स्टार भी लगा रखे हैं, आपको ध्यान में रखना है। तो नीडोब्लास्ट कोशिका है और इस कोशिका के अंदर जो डंक मारने का मेन काम करेगा, स्टिंग करने का काम करेगा, वो स्ट्रक्चर कौन सी? निमेटोसिस्ट। कहाँ प्रेजेंट होती है? टेंटिकल। जैसे मैं बात करूँ ये हाइड्रा है, हाइड्रा में देखो ऐसे ये हाथ से ऐसे ये निकले रहते हैं, आपने देखा होगा। तो हाइड ये टेंटिकल है, ये जो बाहर ऐसे निकले रहते हैं इन्हें क्या बोलते हैं? टेंटिकल। और इन टेंटिकल के इधर यहाँ पर जो कोशिकाएं होती है ना, नीडोब्लास्ट, और नीडोब्लास्ट के अंदर जो है वो क्या है आपके निमेटोसिस्ट, ठीक है। Which are used for anchorage, ठीक है, मतलब अटैचमेंट के लिए जिसका यूज करते हैं, डिफेंस के लिए यूज करते हैं, या फिर अपने शिकार को पकड़ने के लिए इसका यूज करते हैं, ये सब इसका काम होगा, ठीक है। तो मैं बात करूँ निमे-, नीडोब्लास्ट है जिसके अंदर निमेटोसिस्ट है, इनका मेन काम क्या होगा, ठीक है। तो सेल तो है, जो सेल है वो तो कौन सी है? नीडोब्लास्ट, ध्यान रखना, या नीडोस्लाइट। और इसके अंदर जो स्टिंगिंग कैप्सूल है, जो स्टिंग करने का काम करेगा, वो क्या है? निमेटोसिस्ट। तो दोनों ही अगर आपसे पूछी जाए निमेटोसिस्ट किस में होती है या नीडोब्लास्ट किस में होती है, तो आंसर क्या होगा आपका?
Coelenterata, आपको ये ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम देखते हैं आगे क्या बोल रहा है। आगे देखो, body of some coelenterate में covered by exoskeleton of calcium carbonate, कि कैल्शियम कार्बोनेट का एक्सोस्केलेटन होता है जिसे हम क्या बोलते हैं, कॉरल। तभी तो इनसे क्या बनती है, कॉरल रीफ। कॉरल को हिंदी में बोलते हैं प्रवाल, क्या बोलते हैं, प्रवाल। तो जो सिलेंट्रेट है उनका जो कंकाल है वो कैल्शियम कार्बोनेट से मिलकर बना होता है। इनके अंदर एक केविटी में सिलोम तो होगी नहीं, हमें पता है ये सिलोमेट है। इनके अंदर जो कैविटी होती है उसका नाम है सिलेंटेरोन। टेरोन, सिलेंट्रेट नहीं है, टेरोन। वहाँ कौन सी थी, स्पंजोसील, यहाँ कौन सी है, सिलेंटेरोन। इसके अंदर सिंगल एपरेचर होता है जिसे हम बोलते हैं हाइपोस्टोम, ठीक है। और ये आपको मैंने स्टार्टिंग में बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन में बताया था कि ये ब्लाइंड सैक होते हैं, मतलब इसके अंदर माउथ और एनस अलग-अलग नहीं होते, मतलब इनकी डाइजेस्टिव ट्रैक्ट्स कैसी होती है, इनकम्प्लीट। मतलब यहाँ पे हाइपोस्टोम ही माउथ की जैसे काम करेगा और हाइपोस्टोम ही एनस की जैसे काम करेगा, ठीक है। डाइजेशन दोनों होगा, एक्स्ट्रा भी और इंट्रा भी, दोनों तरीके का होता है। और कहाँ पे होगा, आपके सिलेंटेरोन में होगा और फूड वैक्यूल के अंदर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। ये ध्यान आपको रखना है। माउथ सर्व बोथ पर्पस, इसका मतलब क्या है कि माउथ ही माउथ का काम करेगा और एनस का काम भी करेगा, ठीक है। नेक्स्ट, जो कैविटी है सिलेंट्रोट, इनका काम क्या है, खाने को डिस्ट्रीब्यूट करना, डाइजेस्ट तो करना ही है, साथ ही साथ इसका काम ये भी है। क्योंकि सिलेंट्रेट का काम दो है भाई, वो डाइजेशन भी कर रहा है और उसको क्या कर रहा है, इधर से उधर भेज भी रहा है, डिस्ट्रीब्यूट भी कर रहा है, इसीलिए भाई इसको दो नाम दे दिया हमने, गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी। गैस्ट्रो का मतलब भाई ये हम बोलेंगे डाइजेशन से रिलेटेड हो गया, और वैस्कुलर का मतलब उसको फैला रहा है। वैस्कुलर का मतलब ही क्या होता है, जो चीज़ों को इधर से उधर भेजे। तो यहाँ जो सिलेंटेरोन है उसे हम क्या बोलते हैं, गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी, क्योंकि इसका दो काम है, एक तो ये डाइजेशन करता है और एक ये फूड को क्या करता है, डिस्ट्रीब्यूट करता है। रेस्पिरेशन एक्सक्रीशन क्या होगा, डिफ्यूजन से, क्योंकि हमें पता है अभी भी टिश्यू लेवल चल रहा है, ऑर्गन अभी तक नहीं बने हैं। पानी में रह रहा है, मोस्टली मेराइन है, कैसा होगा भाई, अमोनिया, ठीक है। एक्सक्रीटिव मैटर कैसा होगा, अमोनिया। नर्वस सिस्टम यहाँ डिफ्यूज फैला हुआ टाइप का होगा और यहाँ पर आपको नर्व दिखाई देंगी जो कि नॉन पोलर टाइप की होंगी, ठीक है। नॉन पोलर टाइप की यहाँ पे तंत्रिकाएं आपको देखने की मिलेगी, तंत्रिकाओं का एक जाल सा बन जाता है जो कि यहाँ पर अपना काम करता है। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। कई बार ऐसे भी आ जाता है क्वेश्चन, कोरल किससे संबंधित है, तो कोरल नाम आते हैं, आपको ध्यान रखना है सिलेंट्रेट से संबंधित क्या होते हैं, कोरल होते हैं। आगे देखो, रिप्रोडक्शन की मैं बात करूं तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है बडिंग से, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किससे होता है, गैमीट के प्रोडक्शन से, सबको ही पता है। डेवलपमेंट इनडायरेक्ट मैंने बताया था, इनडायरेक्ट का मतलब इनके अंदर लार्वा स्टेज होती है। ये लार्वा आपको याद रखना है, खूब सारे होते हैं वैसे, जैसे ओबेलिया का लार्वा क्या है, प्लेनुला, और ओरेलिया का क्या है, इफाइरा। लार्वा वगैरह का ये लास्ट में मैं आपको एक वो एक साथ एक टेबल में आपको जो मैंने नोट्स शायद टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवा रखा है, वहाँ टेबल देखना, तो एक साथ ही आपको पाँच छः याद हो जाते हैं वो, कि सबके उसमें सबकी स्पेशल सेल सब कुछ लिखी हुई होती है। तो वहाँ लार्वा क्या था, एम्फीब्लास्टुला और पैरेन्काइमुला पोरीफेरा में, और यहाँ क्या है, प्लेनुला और ओरेलिया का क्या है, इफाइरा। तो दोनों ही नाम आपको याद में रखने हैं। फिर है एग्जाम्पल। यहाँ एग्जाम्पल का बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि यहाँ बहुत सारे एग्जाम्पल हैं और एग्जाम्पल के सबके कॉमन नेम है और ये बहुत पूछे जाते हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है। सबसे कॉमन एग्जाम्पल तो हाइड्रा, और आपको ध्यान रखना है बाकी सारे मेंबर मेराइन है, लेकिन हाइड्रा कैसा है, फ्रेश वाटर, ये भी ध्यान रखना है। पोरीफेरा में भी ऐसा ही पढ़ा हमने, मोस्टली मेराइन थे, लेकिन स्पॉन्जिला क्या था, फ्रेश वाटर। यहाँ हाइड्रा क्या है, fresh water. Pennatula, sea pen, ये सब आप नाम बार बार पढ़ोगे तब याद होंगे, एक बार में कुछ नहीं होने वाला, आपको इसमें मेहनत करनी पड़ेगी, एक दूसरे से डिस्कन डिस्कशन करना पड़ेगा। जैसे अंताक्षरी खेलते हैं ना, वैसे ये खेलो कि ये किस में आएगा, इसके ये मेंबर किसमें आएगा, तो Animal Kingdom तो आपको रट जाएगा, बहुत अच्छे से कर लोगे, कभी नहीं भूलोगे। मैं कभी नहीं भूलती, मुझे कभी भी इसको रिवाइज़ करने की भी ज़रूरत नहीं होती है। क्यों? क्योंकि मैंने इतनी बार इसको रिवाइज़ कर रखा है, मैंने इतनी बार बच्चों को पढ़ा रखा है कि मुझे अब ये रट गया है। तो आप भी इसी तरीके से करो, एक दूसरे से डिस्कस करोगे आपको याद हो जाएगा। पेनिटुला क्या है, सी पेन। ओरेलिया क्या है, जेलीफिश, ध्यान रखना है, ये कॉमन नेम याद रखना है। पेन से ध्यान रख लेना, पेनिटुला पेन का काम। गोरगोनिया एक पेड़ जैसी स्ट्रक्चर बनती है, सी फैन, सबने फाइलें बना रखी है बीएससी में, एमएससी में, तो इतना तो पता होगा, ठीक है। एमएससी बॉटनी वालों ने नहीं बताई हो, बनाई होगी, लेकिन बीएससी में तो सब नहीं बनाई है। एडमसिया, इसे हम बोलते हैं सी एनिमोन, ध्यान रखना, एनसीईआरटी में थोड़ी सी मिस्टेक है, यहाँ ध्यान रखना। फाइसेलिया, इसे हम बोलते हैं पोर्टुगीज मैन ऑफ वॉर, पुर्तगाल का सैनिक, हिंदी में क्या बोलते हैं, पुर्तगाल का सैनिक। और एडमसिया दिखने में फूल जैसा होता है, एनिमोन जो फूल है ना उसका जैसा होता है, इसलिए उसे हम सी एनिमोन कह देते हैं। ओबेलिया क्या है, सी फर। एल्सियोनिया मृत मनुष्य की उंगलियां, डेड मैन फिंगर हम इसे कहते हैं। ये सारे एग्जाम्पल आपने बार बार पढ़ रखे होंगे, पहले भी आपके सामने आए होंगे, इनको अच्छे से आपको देखना है। मिनेंड्रीना, ये ब्रेन कॉरल, और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जो कि हम देखेंगे। तो ये जो मेन मेन जो है जो पूछे जाते हैं वो मैंने यहाँ पे लिखा है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपको ये ध्यान में रखना है। अब है क्लासिफिकेशन की, क्लासिफिकेशन ऑफ सिलेंट्रेट। तो सिलेंट्रेट को किस बेस पे क्लासिफिकेशन किया है, पहले तो ये याद रखना कि पॉलिप और मेडुसा फॉर्म है या नहीं। तीन क्लासेस है, एंथोजोआ, हाइड्रोजोआ, स्काइफोजोआ। अब ये पढ़ो तो सीधा आपको पोरीफेरा ध्यान में आना चाहिए कि पोरीफेरा को कैसे क्लासीफाई किया था। तो आप बोलोगे मैडम पोरीफेरा में हमने देखा था कि उनका जो स्केलेटन है उसमें क्या है, स्पॉन्जिन फाइबर है या स्पिक्यूल्स है। तो हमने किया था ना वहाँ हाइड्रोजोआ, हेक्सेक्टिनिलिडा, डिमोस्पॉन्ज ये इस तरीके से हमने बात की थी। तो एंथोजोआ के अंदर देखो, सीधा सा मैंने यहाँ पे समझाने की कोशिश किया, एंथोजोआ जिसमें पॉलिप और मेडुसा दोनों होती है, जो ठीक है। हाइड्रोजोआ जिसमें मेडुसा वेल डेवलप होती है लेकिन पॉलिप कैसा होता है, लेस डेवलप होता है। और स्काइफोजोआ जिसमें पॉलिप क्या होता है, वेल डेवलप होता है, ऐसा होगा। एंथोजोआ का एग्जाम्पल है हाइड्रा ओबिलिया। ऊपर मैंने देखो छोटा छोटा लिखा है एफ डब्ल्यू और एम। एफ डब्ल्यू का मतलब है फ्रेश वाटर, फ्रेश वाटर, और एम का मतलब है मैराइन, मतलब एंथोजोआ फ्रेश वाटर और मैराइन दोनों में मिलते हैं। हाइड्रोजोआ सारे के सारे मैराइन होते हैं, स्काइफोजोआ सारे के सारे मैराइन होते हैं, आपको ये ध्यान में रखना है। अलग से इनको पढ़ें तो देखो हाइड्रोजोआ अभी पढ़ा अपन ने, मोस्टली कैसे होंगे, मैराइन होंगे। एक्सक्लू फाउंड एक्सक्लू कुछ ही मेंबर हैं जो कि क्या होते हैं, फ्रेश वाटर में मिलते हैं, जैसे कि हाइड्रा। ये कॉलोनी में रहते हैं, कुछ कैसे होते हैं, सॉलिटरी मतलब एकल, सॉलिटरी का मतलब क्या होता है, एकल, और इसका मतलब क्या होता है, समूह। यहाँ पर डोमिनेंट कौन है, बस ये ध्यान रखना है डोमिनेंट कौन है। तो यहाँ पे डोमिनेंट कौन है, ए सेक्सुअल पॉलिप, जिसकी शेप कैसी अभी बताई थी मैंने, पॉलिप की शेप कैसी होती है, ऐसी स्ट्रक्चर बनाई थी ना, ऐसी ये स्ट्रक्चर बनाई थी पहले जैसी वो पॉलिप। मीजोग्लिया या सेलुलर होती है, एग्जाम्पल देख लो, हाइड्रा, ओबेलिया, फाइसेलिया, टर्बेलेरिया। फाइसेलिया को क्या बोलते हैं हम, पुर्तगाल का सैनिक, पोर्टुगीज मैन ऑफ वॉर, पुर्तगाल का सैनिक। दूसरा स्काइफोजोआ, ये सिर्फ और सिर्फ किसमें मिलते हैं, मैराइन वाटर में। यहाँ डोमिनेंट फॉर्म कौन है, देखो मेड्यूसा, ध्यान रखना, यहाँ डोमिनेंट फॉर्म कौन है, मेड्यूसा। और मेड्यूसा कैसी होती है, अम्ब्रेला शेप। यहाँ पे पॉलिप नहीं होता है, ध्यान में रखना है, यहाँ पे पॉलिप नहीं होता है, ये आपको ध्यान में रखना है। सॉरी, नेक्स्ट मीजोग्लिया भी यहाँ, वहाँ की मीजोग्लिया कैसी है देखो, ए सेलुलर, और यहाँ कैसी है, सेलुलर। तो ओरेलिया, ओरेशिया, राइजोस्टोमा, ये सब इसके एग्जाम्पल होंगे। ओरेलिया ध्यान रखना है, क्या बोलते हैं ओरेलिया को हम, जेली फिश, ये ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आता है आपके एंथोजोआ, ये भी कहाँ मिलते हैं भाई, इन्हें हम फ्लावर एनिमल भी बोलते हैं और ये मैराइन में मिलते हैं। यहाँ मीजोग्लिया में कनेक्टिव टिश्यू का एक जाल मिलता है, अमीबॉइड सेल्स होती है। यहाँ पॉली मेडुसा नहीं होता है, पॉलिप ही होता है, ये आपको ध्यान में रखना है। एल्सियोनियम, फंजाई, गोर्गोनिया, पेनेटुला सब इसके एग्जाम्पल होंगे। तो किसमें कौन सी स्टेज मेन है वो आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है, उसके अकॉर्डिंग आप इसको समझ पाओगे। तो ये अपना फाइलम कौन सा हो गया, सिलेंट्रेट जो फाइलम है वो अपना कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो अब नेक्स्ट फाइलम हम स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट फाइलम जो है वो है आपके Ctenophora. Ctenophora को हम यहाँ पे अब देखते हैं। देखो Ctenophora क्या है, टीनोफोर वैसे तो हम इसको एमएससी लेवल पे माइनर फाइलम में करते हैं, पर एनसीईआरटी में इसको अलग से दे रखा है तो मैंने इसको अलग से यहाँ पे समझाया है। Ctenophora के जो मेंबर है वो अपनी ब्यूटी के लिए और अपनी डेलीकेट, डेलिकेट का मतलब जो बहुत ज़्यादा क्या है, नाजुक है एक तरीके से, जल्दी से टूटने वाला खर, तो ये डेलिकेट इसकी नेचर होती है और ये सुंदरता के लिए अपनी पहचाना जाता है। इसकी जो सनलाइट के अंदर, इसके अंदर देखो कॉम प्लेट होती है और जब सूरज का प्रकाश उसके ऊपर पड़ता है तो ऐसे लगता है जैसे इंद्रधनुष हो, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो ये अपनी सुंदरता के लिए काफ़ी पहचाने जाते हैं। इनको हम सी गूसबेरी, कॉम्ब जेली या सी वॉलनट, तीनों ही नाम इसके हैं Ctenophora के मेंबर के, आपको ध्यान में रखना है। सी गूसबेरी, कॉम्ब जेली और सी वॉलनट आपको ये ध्यान में रखना है। कॉम्ब जेली इसको सबसे ज़्यादा बोला जाता है, ठीक है। यहाँ निमेटोब्लास्ट नहीं होती है, इसलिए इसे हम क्या बोलते हैं, ए निडेरियन बोलते हैं। निडेरियन ये नहीं होंगे। फिर इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन पूछा जाता है, Ctenophora के सारे के सारे मेंबर क्या है, मैराइन है, कोई भी एक्सेप्शन नहीं है। मैराइन वाटर में ही ये मिलेंगे, एक्सक्लूसिवली मैराइन है, सिर्फ और सिर्फ समुद्र के पानी में मिलते हैं। दूसरा, इनके अंदर एक स्पेशल करेक्टर होता है जिसे हम बोलते हैं जैव प्रदीप्तता, हिंदी में बायोलुमिनिसेंस, मतलब रात जैसे जुगनू नहीं होता रात के समय चमकता है, वैसा ही कुछ। एक कोई भी अगर ऑर्गेनिज्म उसमें से प्रकाश निकलता है, अगर वो लाइट को एमिट करता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, बायोलुमिनेसेंस, मतलब रात को चमकते हैं। रात को क्या होते हैं, चमकते हैं। तो ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, बायोलुमिनिसेंस कौन से फाइलम का स्पेशल करेक्टर है, तो वो Ctenophora के, ठीक है। इनकी जो बॉडी है वो सॉफ्ट है, ट्रांसपेरेंट है, जेली की जैसी है। अब ये सब चीज़ें वही आएगी। सिमेट्री भाई लेवल कौन सा होगा, टिश्यू, सीधा सा ध्यान रखो। सिमेट्री रेडियल, डिप्लो है ट्रिप्लो, आप बोलोगे मैडम डिप्लो होगा, टिश्यू ग्रेड बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होगा। छठा टॉपिक आपको अच्छे से ध्यान रखना है, सिक्स्थ वाला, इसमें लोकोमोशन स्पेशल टाइप की सीलियरी कॉम्ब प्लेट से होती है, ठीक है। यहाँ इनकी बॉडी के अंदर आपको स्पेशल टाइप की कंघी की जैसी प्लेट जैसी स्ट्रक्चर होती है जिनके ऊपर सीलिया लगे रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एट सीलियरी कॉम्ब प्लेट आपको देखने को मिलती है और इसीलिए हम इनको क्या बोलते हैं, कॉम्ब जेली बोलते हैं। क्या बोलते हैं इनको, कॉम्ब जेली। तो आप बोलोगे Ctenophora के मेंबर का स्पेशल करेक्टर क्या है कि इनके अंदर एट सीलियरी कॉम्ब प्लेट होती है, जिनका काम क्या होता है, लोकोमोशन, कि ये इसको मूव करवाने का काम करती है। Ctenophora बहुत सुंदर होते हैं, अपनी सुंदरता के लिए पहचाने जाते हैं। इनको comb jelly, sea gooseberry, sea walnut सब कहा जाता है। निमेटोब्लास्ट यहाँ पर नहीं होती है, ये सिर्फ और सिर्फ समुद्र के पानी में मिलते हैं। इनमें जैव प्रदीप्तता का गुण पाया जाता है। इनकी बॉडी बहुत ही सॉफ्ट होती है, ट्रांसपेरेंट होती है, सिमेट्री रेडियल होती है, लेवल टिश्यू होता है, डिप्लोब्लास्टिक होते हैं और मोस्ट इम्पॉर्टेंट इनकी बॉडी के अंदर, बॉडी की सरफेस पे आठ कशाब पक्ष्माभीय कॉम्ब प्लेट पाई जाती है जो कि इनके अंदर गमन का कार्य करवाती है। तो ये देखो मैं हिंदी ही बोल रही हूँ, आपका बहुत ज़्यादा कमेंट आते हैं मैडम हिंदी में कराओ, मैडम हिंदी में कराओ। अरे मैडम अपना टाइम निकाल के करवा रही है, थोड़ा मुश्किल तो होता ही है क्योंकि पहले पीपीटी मुझे प्रिपेयर करनी होती है, बोर्ड पे तो मैं पढ़ा नहीं रही कि जल्दी से कर लूँ, थोड़ी पोस्टिंग भी ऐसी है तो दिक्कत तो होती है, लेकिन चलो फिर भी कोई नहीं, करवा तो रहे हैं आपको। डाइजेशन दोनों है, एक्स्ट्रा और इंट्रा, ध्यान रखना। स्केलेटन, एक्सक्रीटरी, रेस्पिरेटरी ये कुछ भी यहाँ पर नहीं होता। कैसे होते हैं? कार्निवोरस, मांसाहारी होते हैं। इनके अंदर क्या होता है? टेंटिकल, मैंने बताया था ना, जैसे हाइड्रा में जो ऊपर वो निकले रहते हैं वैसे टेंटिकल, हाथ जैसी स्ट्रक्चर होती है। निमिटोब्लास्ट की जगह टेंटिकल पाए जाते हैं और निमिट सॉरी निमिटोब्लास्ट की जगह यहाँ पे स्पेशल तरीके की कोशिका पाई जाती है टेंटिकल पे, जिन्हें हम बोलते हैं लेसोसेल, ध्यान रखना, या फिर कोलोब्लास्ट। सेल्स का बहुत अच्छे से ध्यान रखना कौन सी क्या है, जो कि क्या काम करती है, शिकार को पकड़ने का कार्य करती है, कैचिंग the prey. तो मैं बात करूं पोरीफेरा, फिर मैं बात करूं किसकी, Coelenterata, और फिर मैं बात करूं Ctenophora. आपको ऐसे याद करना है, तीनों पढ़ लिए। फिर पोरीफेरा का देखो कॉमन नेम क्या था, तो आप पोरीफेरा का कॉमन नेम बोल दोगे स्पंज। क्या बोला था इसको? स्पंज। इसको क्या बोला मैंने? निडेरियन, ठीक है। और इसको मैंने क्या बोला? कॉम्ब जेली, और इसको तो मैंने खूब ज़्यादा बोल दिया है ना। स्पेशल सेल्स की बात करें, यहाँ कौन सी थी? देखो कोएनोसाइट थी या नहीं थी? यहाँ कौन सी थी? नीडोब्लास्ट, ठीक है। तो ऐसे टेबल बना के कर लो। और यहाँ कौन सी है? लेसो सेल है या नहीं है? तो आप समझ में आ रही है ना आपको ये चीज़ें। तो इस तरीके से आप इनको कंपैरेटिवली पढ़ के इनको याद कर सकते हो। Next, sexes are not separate, ठीक है, मतलब हर्माफ्रोडाइट है, ए, नर और मादा एक के ही शरीर में है, लेकिन फिर भी सिर्फ और सिर्फ क्या पाया जाता है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ये भी एनसीईआरटी से लाइन है जो कि पूछी जाती है। यहाँ ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, ये आपको ध्यान में रखना है। फर्टिलाइजेशन होता है एक्सटर्नल। लार्वा कौन सा है? सिडपिड लार्वा है। और स्पेशल सेल्स कौन सी है? कोलोब्लास्ट। पोरीफेरा में लार्वा कौन सा था? एम्फीब्लास्टुला, पैरेन्काइमुला। सिलेंट्रेट में कौन सा था? प्लेनुला, इफाइरा। और Ctenophora में लार्वा कौन सा है? सिडपिड लार्वा, ठीक है, ध्यान रखना। नेक्स्ट क्लासिफिकेशन देखते हैं हम इसका। क्लासिफिकेशन में देखो दो है इसके, एक तो है टेंटिकुलेटा और एक है न्यूडो। टेंटिकुला जिसके अंदर एबोरल टेंटिकल्स आपको देखने को मिलेंगे, भाई नाम से पता चल रहा है जिसमें टेंटिकल होंगे वो क्या है? टेंटिकुलेटा, और यहाँ पे टेंटिकल नहीं होंगे। In some larva has tentacle while adult have oral. कुछ में क्या होता है, लार्वा में तो टेंटिकल होते हैं लेकिन जो वयस्क होता है, एडल्ट होता है, उसमें ओरल लोब्स होते हैं। माउथ छोटा सा होता है, फेरिंग्स यहाँ पे स्मॉल होता है। बात करें न्यूडू में बॉडी इनकी बड़ी होती है, कॉनिकल होती है, लेटरली कंप्रेस्ड होती है, यहाँ टेंटिकल नहीं होते हैं, ऑरल लोब्स नहीं होते हैं, इनका माउथ वाइड है। देखो इनका कैसा था, नैरो, इनका वाइड, यहाँ फेरिंग्स छोटी, यहाँ फेरिंग्स बड़ी, ठीक है। ये वॉरेशियस फीडर होते हैं, ये ध्यान में रखना है। टेंटिकुलेटा का एग्जाम्पल पुरोब्रांकिया और टीनोप्लेना, ध्यान रखना, ये लिमिटेड एग्जाम्पल है इसके Ctenophora के, तो दो तीन ही ना है तो नाम आपको याद रखना है। तो प्लूरोब्रैंकिया और टीनोप्लेना। और न्यूडू का एग्जाम्पल जो आपने बीएससी में बैरोई आपने देखा होगा, इसका डायग्राम भी बनाया होगा, जिसे बोलते हैं बिल्ली की तैरती हुई आंखें, तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो अभी तक हमने Animal Kingdom में तीन बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन पढ़ लिया, फिर हमने पोरीफेरा पढ़ लिया, हमने Coelenterata पढ़ लिया और हमने Ctenophora पढ़ लिया। ये इन सब के आपको नोट्स अच्छे से बना के इनको पूरा क्लियर कर लेना है। एज सून एज पॉसिबल मैं नेक्स्ट वीडियो डालूंगी जिसमें Ctenophora के बाद में मैं प्लेटी हेलमिन्थीस, एस्केहेलमिन्थीस दोनों साथ में कराऊंगी और एनेलिडा, ऑर्थोपोडा, मोलस्का इनको एक एक वीडियो में समझाऊंगी क्योंकि ये बड़े हैं और मुझे क्लासिफिकेशन में समझाना है तो वो थोड़े और बड़े हो जाते हैं। तो ये जो मैं Animal Kingdom करा रही हूँ वो आपके UG level का करवा रही हूँ। क्वेश्चन जहाँ तक है वो इसमें आपसे पूछ लिया जाएगा, बाहर होने के चांसेस थोड़े कम होंगे क्योंकि मैं भी इतना ही मैटर पढ़ के जाती हूँ। ये ध्यान में आपको रखना है। कैसा वीडियो लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। Okay, bye everyone, thank you so much for watching.